तो यह हमारे दोरों ट्राइंगल से अबिसे और पी क्यूर तो यह रहा है रहा हमारे ट्राइंगल ए मैं अबिसे और पी क्यूर इसके मीढियान ए डी और पी एम तो यह रहा हमारा मीढियन ए डी और यह रहा हमा tumor मीढियन पी एम हमें के ब mosquito मैं बिख लिए और दीख लिए a PM प्रूफ करने लिम्App क्या करना पड़ेगा Wahrneегlal ABC और ट्रेंगल PQR को क्या करना पड़ेगा हमें इन दोने ट्रेंगल को क्या करना पड़ेगा इसमिलर करना पड़ेगा तो पहले जो हमें गिव्ण बूदे लेता हैं तो ट्रेंगल ABC और PQR similar है तो इसका मतलब क्या होगा हम यहां पर लिख सकते हैं AB upon PQ is equal to BC upon QR is equal to AC upon यहां पर हम लिख सकते हैं AC upon PR क्योंकि यह दोनों triangle similar हैं तो इनकी sides भी क्या होगी equal होगी तो इसलिए हमने से upon में लिख लिए आप हमें चाहिए यहां पर हम AD के लिए क्या करेंगे यहां पर देखो यह हमारा BC part है अब यह AD midpoint है तो यह इन दोनों को equal parts में divide कर रहा होगा तो हम BC को लिख सकते हैं BC को हम लिख सकते हैं 2BD है ना 2BD लिख सकते हैं क्योंकि BC हमारा कैसे form हो रहा है BC हमारा form हो सकते हैं BC plus DC इपने तो यहांपर हमारा डी करें डीन बडी क्या हो जाईगा हमारा 2BD के equal ऐसी हमारा जो QM है QR है तो यहां पर PM है median तो QM और MR क्या होंगे equal होंगे आपस में तो यहां पर हम लिख सकते हैं QR को हम क्या लिख सकते हैं QR को हम लिख सकते हैं 2QM तो 2QM अब हमें values मिल गए हैं इसे हम mark कर लेंगे first और इसे हम मार्क कर लेंगे second अब हम क्या करेंगे इसे अपने given वाली equation में पुट करेंगे तो यहां पर हम लिख लेंगे AB upon PQ is equal to BC sorry BC की जगे पर हम क्या पुट कर सकते हैं 2BD तो यहां जाएगा 2BD upon में QR की जगे पर हम पुट कर सकते हैं 2QM is equal to AC upon में PR यहां यहां पर लिख सकते हैं आप क्या होगा 2 से 2 हो गया cancel यहां पर क्या बच जाएगा यहां पर आ जाएगा हमारा AB upon PQ is equal to BD upon QM is equal to AC upon PR अब यहां पर देखो हमारा कॉंसर्ट ट्रेंगल फोर्म हो रहा है तो AB BD और AC यहां पर देखो AB BD और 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 हमारा जो लास्ट ट्राइड थी वह थी AC तो देखो AB और PQ equal है AC और PR भी equal है हमने यहां पर क्या निखा BD upon QM लिख दिया यानि कि जो हमारे यह BD है यह QM के equal है यानि कि जो हमारा एंगल B है वो किसके equal हो गया angle Q के तो यहां पर side angle लिखो side यह angle और यह side और यहां पर side angle side तो हम क्या लिख सकते है कि हमारा triangle ABD is similar to triangle PQR तो यहां पर हम लिख लेंगे by side angle side triangle ABD is similar to triangle PQM और यहां पर अगर हमारे यह दोनों triangle similar हो गए तो यहां पर हम लिख सकते हैं AB upon PQ is equal to BD है हमारी side तो यहां पर इस triangle में यह जो BD side है यह QM side के equal होगी तो यहां पर हम लिख सकते हैं BD upon QM sorry BD upon QM लिखना है BD upon QM is equal to हमारी last side क्या है AD upon PM हम यहां पर लिख सकते हैं कि यह दोनों triangle क्या है similar तो यहां पर आजाएगा AD upon PM हमें question में क्या चाहिए है हमें question में चाहिए AB upon PQ is equal to AD upon PM यहां पर हमें BD upon QM की कोई ज़रूरत नहीं है तो अगर यह इसके equal है और यह इसके equal है तो हम कह सकते हैं कि यह दोनों पार्ट भी क्या होंगे आपस में equal यहां पर हम लिख सकते हैं AB upon PQ is equal to AD upon PM यह हमें question में proof करना था और यह हमने proof कर दिया इसी के साथ हमारा class 10 text 6.3 का question number 16 complete होता है I hope आपको question समझ में आया होगा और वीडियो ची लगे होगी वीडियो ची लगे तो प्लीज वीडियो को like करें and subscribe my channel for more videos Thank you, thank you for watching